आप देख रहे है टॉप हिंदी नियूज दोस्तों, आइंस्टीन का लिखा, खुशी का नुस्खा, 10 करोड में विका मश्हूर वैग्यानिक अलबर्ट आइंस्टीन का खुशाल जीवन के बारे लिखा एक नूट येरूशलम में हुई नीलामी में करीब 10 करोड 23 लाथ रुपए का विका है ये नूट आइंस्टीन 1922 में टोक्यो में एक वेटर को बतौरा टिप दिया था आइंस्टीन को पलभर पहले ही ये बताया गया था कि उन्होंने नोबेल पुरसकार जीता है ये संदेश उन तक पहुँचाने वाले को आइंस्टीन ने एक नूट भेंट किया और कहा कि भविशे में ये कागज का तुपड़ा बेशकीमती हो सकता है उन्होंने अपने नोट में लिखा था कि जीवन में मंजिल हासिल करने के बाद भी खुशी मिल जाए इसकी कोई गांगरती नहीं है आइंस्टीन जापान में लेक्चर देने आये थे जब कुरियर उनके कमरे में संदेश लेकर आया तो उनके पास उसे बत और इनाम देने के लिए कैश नहीं था इसी वजह से उन्हों ने संदेश वाहक को टोक्यो के इंपीरियल होटल के पैर पर लिखा नूट थमाया उस नूट में जर्मन भाषा में एक वाक्य लिखा हुआ था कामयाभी और उसके साथ आने वाली बेचैनी के बजाए एक शांत और विनुम्र जीवन आपको अधिक खुशी देगा करीब इसी दोरान के एक दूसरे नूट में उन्होंने लिखा जहां चाह वहां राह ये नूट करीब दो करूर रूपियों में नीलाम हुआ नीलामी करने वाली कमपनी ने कहा कि इन दोनों नूट की कीमत अनुमान से कहीं अधिक है कमपनी ने कहा कि नूट का एक खरीदार यूरोपिय है और वो अपनी पहचान नहीं बताना चाहता बताया जा रहा है कि नूट को बेचने वाला साल 1922 में आइंस्टीन तक संदेश पहुचाने वाले वेक्ती का भतीजा है